प्रभु यीशु मसीह के नाम में आप सब लोगों को जय मसीह की। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं भजन संहिता उसका 37 अध्याय और 4 और 5 पद, जिसमें लिखा है, यहोवा को अपने सुख का मूल जान, वो तेरे मनोरथों को पूरा करेगा। और पांचवें पद में इस प्रकार से लिखा है कि अपने मार्ग की चिंता यहोवा पर छोड़ दे, उस पर विश्वास रख और वही तेरे लिए सब कुछ पूरा करेगा। मेरे प्रिय दोस्तों, मैं आज आपसे कहना चाहता हूं कि वचन कहता है कि यहोवा को अपने सुख का मूल जान, अपने सुख का स्रोत जान, अपनी आशीषों का स्रोत जान यहोवा को, तो वो तेरे लिए तेरे मनोरथों को, यानी कि तेरी मन की इच्छाओं को, तेरे हार्ट डिजायर्स को वो पूरा करेगा। और इस प्रकार से कहता है कि अपने मार्ग की चिंता यहोवा पर छोड़ दे और उस पर भरोसा रख, वही पूरा करेगा। अपने मार्ग की चिंता मतलब अपने भविष्य की चिंता पर छोड़ दे, वही तेरे भविष्य में सब कुछ पूरा करेगा। दोस्तों, हम सब लोग अपने जीवन में अपने भविष्य के लिए चिंतित होते हैं। कोई अपनी जॉब के लिए चिंतित होता है, कोई अपने परिवार के लिए चिंतित होता है, कोई अपने बच्चों के लिए चिंतित होता है, कोई अपने घर के लिए चिंतित होता है, और हम सब अलग अलग बातों के लिए चिंतित होते हैं। हम सब अलग अलग बातों के लिए चिंतित होते हैं, परंतु परमेश्वर का वचन कहता है कि तू चिंता मत कर, अपनी सारी चिंता को यहोवा पर डाल दे, उसे तेरा ध्यान है, उसे तेरा ध्यान है, उस पर भरोसा रख तो वो सब कुछ आपके लिए पूरा करेगा। दोस्तों, हम रूत के जीवन में देखते हैं, रूत जो कि नौमी की बहू थी और नौमी का पति मर चुका था और नौमी के दोनों बेटे भी मर गए। और नौमी ने अपने दोनों बहुओं से कहा कि बेटियों, तुम अभी जवान हो, तुम अपने अपने पिता के घर जाओ और शादी करो और अपना परिवार बसाओ। और उनमें से जो बड़ी वाली थी वो तो नौमी को छोड़कर चली गई, परंतु जो दूसरी थी रूत, उसने कहा मैं तुझे छोड़कर नहीं जाऊंगी, जहां जहां तू जाएगी वहां वहां मैं तेरे साथ जाऊंगी, क्योंकि जो तेरा परमेश्वर है वही मेरा परमेश्वर होगा। और उस दिन रूत ने प्रभु परमेश्वर यहोवा पर भरोसा किया, विश्वास करना शुरू किया। और जब उसने अपना इतना बड़ा विश्वास दिखाया कि वो सब कुछ मेरे जीवन में अच्छा करेगा, उसने अपने सारे भविष्य की चिंताओं को, अपने भविष्य की हर एक चिंता को उसने परमेश्वर के ऊपर डाल दिया कि वो जो तेरा परमेश्वर है वही मेरा परमेश्वर है। और मेरे प्रियो, हम जब आगे चलकर देखते हैं, उसको पढ़ते हैं, तो नौमी के और रूत के रूत के जीवन में किसी भी भली प्रकार की कमी नहीं रही। उसका भविष्य परमेश्वर ने उज्जवल कर दिया। जो विधवा थी उसकी शादी हुई, जिसका कोई बच्चा न था उसका बच्चा हुआ, जिसके पास कोई धन संपत्ति नहीं थी उसके पास बहुत सारी धन संपत्ति आ गई। दोस्तों, ये सब कैसे हुआ? ये सब इसलिए हुआ क्योंकि उसने परमेश्वर पर अपना भरोसा रखा, क्योंकि उसने अपना बड़ा विश्वास दिखाया कि जो तेरा परमेश्वर है वही मेरा परमेश्वर होगा, वो हमारा भविष्य के लिए सब कुछ वही पूरा करेगा। मेरे प्रिय दोस्तों, मैं आज आप लोगों से कहना चाहूंगा, यदि आज आप अपने भविष्य की चिंताओं में हैं और आप अनेक प्रकार की चिंताओं में लगे हुए हैं और अपने जीवन को बर्बाद कर रहे हैं अनेक प्रकार की चिंताओं में, तो मैं आपसे कहना चाहूंगा, अपनी सारी चिंताओं को यहोवा पर डाल दो, उस पर भरोसा रखो, वही आपके लिए पूरा करेगा, वो आपकी मनोरथों को पूरा करेगा, वो आपकी मन की इच्छाओं को पूरा करेगा। अपनी सारी चिंताओं को प्रभु पर डाल दो। मेरे प्रियो, मैं आपसे कहना चाहूंगा, तब वो आपके मनोरथों को पूरा करेगा, तब वो आपके लिए सीधा मार्ग निकालेगा, तब वो आपको एक उज्जवल भविष्य देगा और आपके भविष्य में किसी भी भली प्रकार की कमी नहीं होगी। तो इसलिए अपने किसी भी बात की चिंता मत करो। आइए हम लोग प्रार्थना करें। प्रभु यीशु मसीह, हम आपका धन्यवाद करते हैं पिता परमेश्वर इस सुंदर समय के लिए मेरे प्रभु, विशेषकर इस वचन के लिए हम धन्यवाद करते हैं प्रभु कि अपनी सारी चिंता को यहोवा पर छोड़ दे, उस पर भरोसा रख, वही सब कुछ पूरा करेगा। प्रभु आज से हम अपनी सारी चिंताओं को, जो हम अपने भविष्य के लिए चिंतित होते हैं प्रभु, अनेक प्रकार की चिंताओं में हैं, उन सब चिंताओं को प्रभु हम तेरे चरणों के करीब रखते हैं। पिता परमेश्वर इन चिंताओं को हमसे दूर करें प्रभु, और पिता हमारे भविष्य को आप उज्जवल करें, हमारे भविष्य में प्रभु आप हमें आशीषित करें। जिस प्रकार से आपने रूत को आशीषित किया प्रभु, उसी प्रकार आप हमें भी आशीषित करें प्रभु जी। धन्यवाद के साथ प्रार्थना प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन।